तो अभी सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे प्रूफ देख सकते हो, पचास हज़ार रुपये का लोन अप्रूव हुआ था। ये पच्चीस मिनट पहले मुझे उसका पैसा बैंक अकाउंट में मिल भी चुका और यहाँ पे देखोगे सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास रुपये मेरे बैंक अकाउंट में रिसीव हो चुके हैं। और यहाँ पे देखोगे तो सबसे पहले जो ये यहाँ अमाउंट रिसीव हुआ है, इसमें से सत्ताईस सौ पचास रुपये मेरा कट हुआ है, जो कि प्रोसेसिंग फ़ी प्लस जीएसटी यहाँ पे कटा है। और यहाँ पे अभी आप लोग टोटल बैलेंस देख सकते हो, आप लोग चाहो तो इसका डेट भी यहाँ पे देख सकते हो, सारा कुछ यहाँ पे अभी लाइव में यहाँ पे दिखा रहा हूँ जो पैसा मुझे रिसीव हुआ है। तो अगर आप लोगों को भी पचास हज़ार रुपये तक का लोन का रिक्वायरमेंट है तो आज के इस वीडियो में एक ऐसा बेहतरीन एप्लीकेशन लेकर आया हूँ जिसकी मदद से आप लोगों को भी आसानी से यहाँ लोन मिल जाएगा। सिर्फ Aadhar Card और पैन कार्ड होना चाहिए। अब यहाँ पे एज एलिजिबिलिटी आपका 21 साल है तब भी आप लोग आसानी से ले सकते हो। अगर आपका उससे एज कम है तो भी मैं बताऊंगा क्या तरीका आप लोग क्या ट्रिक यूज करके यहाँ से लोन अप्लाई कर पाओगे और कितना आपको लोन मिलेगा। साथ ही यहाँ पे क्राइटेरिया इसका फुलफिल आप लोग कैसे कर पाओगे जिससे कि आपको आसानी से यहाँ से आपका लोन मिल जाए और जो भी लोन आपको यहाँ पे ऑफर हो वो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी हो जाए। तो सारा कुछ आज के इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ, सारा आपका डाउट, और साथ ही यहाँ से एक ऐसा लोन एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से आप लोग आसानी से सारे लोग यहाँ से लोन ले पाओगे। तो चलिए वीडियो को जल्दी से हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं और सारा प्रोसेस यहाँ लाइव जानते हैं और अप्लाई करते हैं लोन। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। बगल में आपको बेल आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पर टैप करके इसको भी ऑल पे सेट कर लीजिएगा। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। अब इतना करने के बाद आपको आ जाना है बैक और हम लोग यहाँ से एप्लीकेशन को कर लेते हैं इंस्टॉल। अब यहाँ जैसा कि मैंने आपको बताया कि सारा प्रोसेस आप लोग देखोगे उसके बाद ही आप लोग लोन अप्लाई करना, जिससे कि आपका लोन रिजेक्ट ना हो। अगर मैं स्टार्टिंग में ही आपको ऐप का नाम दिखा दूंगा, आप लोग खुद से जाके करोगे और आपका यहाँ से लोन हो जाएगा रिजेक्ट। तो जो तरीका मैं बताता हूँ उसको अप्लाई करो, उसके बाद ही लोन अप्लाई करो, आसानी से आपका यहाँ अप्रूवल मिल जाएगा और इंस्टेंट बैंक अकाउंट में भी इसको ट्रांसफ़र कर पाओगे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सारा प्रोसेस जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं हमारा क्या इंटरेस्ट रेट लगेगा, कितना प्रोसेसिंग फ़ी तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था, कितना इंटरेस्ट रेट लगेगा और कितना ईएमआई हम लोग ईएमआई टेन्योर इसका सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले तो जो हमारा यहाँ लोन अमाउंट रहने वाला है पचास हज़ार, इंटरेस्ट रेट हमारा अठारह परसेंट जाएगा। आपका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, जैसे कि एक दो परसेंट आगे पीछे हो सकता है, तो वो आपके सिविल पे डिपेंड है। आपका जैसा सिविल रहेगा वैसा आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अब देखोगे नीचे प्रोसेसिंग फ़ी भी आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। तो सारा कुछ आप लोग यहाँ पे लाइव देख पा रहे हो। अभी यहाँ जो आपका मंथली ईएमआई बनेगा चौबीस बन जाएगा। और यहाँ पे टोटल जो आपको यहाँ पेमेंट देना होगा वो आप लोग देख सकते हो, नौ हज़ार नौ सौ नौ रुपये आपका टोटल इंटरेस्ट लगेगा, प्लस सत्ताईस सौ पचास रुपये आपका प्रोसेसिंग फ़ी लगेगा, जो कि 18 महीने के लिए है। आप लोग इसको कम ज़्यादा करोगे तो ये आपका इंटरेस्ट कम या ज़्यादा हो सकता है। यहाँ कुछ और भी डिटेल है जिसको आप लोग देख सकते हो। सबसे पहले जो आप लोग ईएमआई पेड करोगे वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो सॉरी, यहाँ पे जो मैंने अभी बताया था जो हमारा प्रोसेसिंग फ़ी तो लग ही रहा है, और ये जो ईएमआई है 24 महीने के लिए है, जो कि आप लोग देख सकते हो। 24 महीने के लिए लेते हो तो आपको बारह हज़ार छः सौ उनसठ रुपये आपको ये यहाँ एक्स्ट्रा पे करना होगा। अगर अगर 18 महीने के लिए करोगे तो ये आपका कम हो जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे जो आप लोग पेमेंट करोगे 2024, 25, 26 आपको सारा यहाँ देखने को मिल जाता है। तो अभी हम इन सबको करते हैं बाय, और यहाँ से सबसे पहले हम लोग लोन एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं और लोन को करते हैं अप्लाई। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन देख लो, बाईस एम बी का एप्लीकेशन है और यहाँ पे देखोगे वन मिलियन से ज़्यादा इस ऐप का डाउनलोड है और रेट भी देखोगे तीन से ज़्यादा है। और यहाँ पे अभी अर्ली एक्सेस है ऐप का, मतलब कि ये अभी लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे लोन मिलना स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोग यहाँ से आसानी से लोन ले सकते हो। अब सोच सकते हो कि अर्ली एक्सेस है फिर भी एक मिलियन से ज़्यादा इस एप्लीकेशन का डाउनलोड है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन को यहाँ से कर लेना है इंस्टॉल। अब थोड़ा सा वेट करेंगे, हमारा एप्लीकेशन जैसे ही इंस्टॉल होगा हम लोग आगे का प्रोसेस यहाँ लाइव करेंगे, जिससे कि आप लोगों को भी समझ में आ जाए और आप लोग भी आसानी से यहाँ लोन अप्लाई कर पाओ। तो थोड़ा सा कर लेते हैं वेट और एप्लीकेशन को होने देते हैं इंस्टॉल।
तो जैसे ही आप लोग ऐप को ओपन करोगे कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। कंटिन्यू विथ इंग्लिश या हिंदी में आप लोग जारी रख सकते हो। मैं कंटिन्यू विथ इंग्लिश के साथ जा रहा हूँ। अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से लोडिंग लेगा। अब यहाँ पे देखोगे instant personal loan का आपको ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ देखोगे तो get up to 7.5 lakh directly in your bank account का ऑप्शन आ जाएगा। स्पेंड एज you बीस का ऑप्शन आ जाता है। Meet your needs, handle to emergency और लाइव योर ड्रीम्स का ऑप्शन आ जाएगा। इजी लोन एप्लीकेशन का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको केवाईसी ई साइन एप्लीकेशन हो जाएगा। अब आपको गेट स्टार्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है, तो ये ऑटोमेटिक आपका जो भी मोबाइल नंबर डला रहेगा फ़ोन में वो यहाँ पे शो कर देगा, तो आप लोग उसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ से देखोगे almost there, please enter your phone number to proceed का ऑप्शन आ रहा है and OTP will send for verification. Continue वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब जैसे ही टैप करेंगे आपको एक ओटीपी मिल जाएगा, आपने जो भी नंबर डाला होगा। अब यहाँ पे जैसे ही ओटीपी आता है हम लोग इसको यहाँ से कॉपी करके पेस्ट करते हैं और यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। अगर देखो ये टिक नहीं रहेगा तो आपको इसको टिक कर लेना है टर्म्स एंड कंडीशन, और व्हाट्सएप वाला ऑप्शन आपको अलाउ कर लेना होगा। अब यहाँ से कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देखोगे pay you finance terms and service CIBIL terms and condition सारा एक्सेप्ट करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही टैप करोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा।
Hi there approve your disburse loan, ये सब ऑप्शन आ जाता है। तो अब आप लोग यहाँ पे देखोगे कुछ परमिशन आपसे मांगा जाएगा, जिसमें कि परमिशन सबसे पहले तो आपका एसएमएस का लिया जाएगा, लोकेशन का लिया जाएगा, पुश नोटिफिकेशन का लिया जाएगा, file, media, folder and camera. अब यहाँ पे मेटा डेटा का ऑप्शन भी आपको आ जाता है, सारा कुछ आपसे यहाँ पे लिया जाएगा। टर्म्स एंड कंडीशन को आपको यहाँ से एक्सेप्ट कर लेना होगा और नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना होगा। अब जैसे ही टैप करोगे सबसे पहले आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करना है, फिर से फर्स्ट और थर्ड भी आपको फर्स्ट सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे आपसे आपका नाम पूछा जाएगा, तो जो भी आपका नाम रहेगा वो यहाँ से फिल कर दोगे। तो यहाँ जल्दी से हम लोग नाम जो फर्स्ट लेटर है वो डाल देंगे। अब यहाँ पे देखोगे फर्स्ट नेम और यहाँ आ रहा है लास्ट नेम, तो आप लोग यहाँ पे लास्ट नेम डाल देना जो भी आपके पैन कार्ड पे रहेगा। तो यहाँ से कुमार है, कुमार डाल देंगे। अब आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ जो भी आपका रहेगा वो यहाँ से डाल देना। अब वो डालने के बाद यहाँ से आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से हमने डेट ऑफ बर्थ डाल लिया। जेंडर सिलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल, तो यहाँ से मेल हूँ, मेल सिलेक्ट करेंगे। अब आपको एक ईमेल सिलेक्ट कर लेना है, ईमेल भी हमने सिलेक्ट कर लिया। एम्प्लॉयमेंट टाइप आपसे पूछा जाएगा, सेल्फ सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो यहाँ से सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट करते हैं। अब यहाँ से मंथली इनकम आपका पूछा जाएगा, कितना आपका मंथली इनकम है वो यहाँ से डाल देना है। 30,000 से कम आपको नहीं डालना है। जैसा कि मैंने यहाँ पे 70,000 का लोन अप्रूव करवाया है, तो अगर उतना आपको चाहिए या 50 प्लस भी आपको चाहिए तो मिनिमम आपको यहाँ पे 30,000 दे देना है। अगर आपको ज़्यादा लोन चाहिए तो आप लोग 40 भी ले दे सकते हो। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पे पैन नंबर डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखोगे कम्युनिकेशन एड्रेस डालना होगा। सबसे पहले हाउस, बिल्डिंग, लोकेलिटी और यहाँ पे एरिया, लैंडमार्क, पिन कोड। अब इतना करने के बाद सेव वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही आप लोग इतना कर लेते हो, आपसे कुछ और परमिशन लिया जाएगा। सबसे पहले तो आपने जो भी पैन कार्ड डाला होगा ये सब डिटेल डालने के बाद अब आपका यहाँ पे आधार कार्ड वेरीफाई किया जाएगा डिजी लॉकर से, तो उसको आपको वेरीफाई कर देना है। अब आपको जो भी लोन ऑफर मिलेगा उसके लिए आपको बैंक अकाउंट यहाँ ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, बैंक अकाउंट ऐड कर लोगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सिग्नेचर कर लेना होगा, फ़ोन के स्क्रीन पे ही ये सिग्नेचर मांगेंगे, उसको भी आपको सबमिट कर देना है। आपका एक सेल्फी लिया जाएगा। आफ्टर सेल्फी आपका जो भी अमाउंट रहेगा बैंक अकाउंट में डिसबर्स कर पाओगे, जो भी बैंक अकाउंट का डिटेल आप लोग डालोगे। तो यहाँ से आप लोग काफ़ी इजी वे में इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। तो जाकर के अप्लाई करो, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। अगर दिक्कत होता है आप लोग मैसेज करो, आपका भाई आपके लिए यहाँ हमेशा अवेलेबल है। तो आप लोग मैसेज कर सकते हो Instagram पे या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि कौन सा लोन एप्लीकेशन है। तो हमारा जो लोन एप्लीकेशन है पेसेंस PERSONAL LOAN APP है, तो यहाँ से आप लोग जाकर के अप्लाई करो। काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है और यहाँ से आपको आसानी से लोन भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो अभी के लिए हम लोग इस वीडियो को यहीं करते हैं समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से फिर से एक नए वीडियो में।